Hello guys, welcome back to the channel Meenu 21। I hope आप लोग अच्छे होंगे। गाइस मॉर्निंग का टाइम है और इसीलिए मैं जल्दी जल्दी कर रही हूँ, क्योंकि सुबह ना हर चीज़ का टाइम एक फ़िक्स होता है कि ऑफिस जाना है, स्कूल जाना है, तो काम ना थोड़ी हड़बड़ी से होता है और जल्दीबाजी में होता है, क्योंकि सुबह का टाइम मुझे लगता है ना बहुत जल्दी बीतता भी है। और टाइम जैसे अगर आपको शाम का समय है या दोपहर का समय उतना जल्दी नहीं बीतता है, लेकिन सुबह का टाइम बिल्कुल जैसे लगता है कि दौड़ रहा है। इसलिए उठने के बाद से ही ना पूरे कामों में मैं हड़बड़ी में लगी रहती हूँ। बहुत रेयरली ही मैं शूट कर पाती हूँ मॉर्निंग रूटीन, क्योंकि सुबह का काम ना थोड़ा जल्दी होता है, क्योंकि बच्चों को, तीनों बच्चों को सब कुछ देना, लंच प्रिपेयर करना, उनको मतलब रेडी तो वो खुद ही हो जाते हैं, लेकिन और भी चीज़ें देखनी होती हैं। और फिर वो जैसे ही जाते हैं हस्बैंड के ब्रेकफास्ट और इन सब में लगना पड़ता है घर के कामों में, तो इसीलिए मैं शूट सुबह का मॉर्निंग रूटीन बहुत कम ही कर पाती हूँ। तो इसके बाद चलिए गाइज मैं नाश्ता बना के मिलती हूँ।
Hello guys, welcome back to the channel Meenu 21। I hope आप लोग अच्छे होंगे। और गाइस आज है सैटरडे और मैं आज ना बच्चों के स्कूल में पीटीएम है, तो मैं नहा धो के पूजा मेरा हो गया है, बच्चों को मैंने ब्रेकफास्ट करा दिया है। अब मैं जा रही हूँ जल्दी से ब्रेकफास्ट करूँगी और फिर उसके बाद रेडी होके स्कूल के लिए निकलना है। तो आप लोग बने रहिए। और जल्दी जल्दी में ना क्या होता है, मेरे से खाया ही नहीं जाता है, लेकिन अगर नहीं खाएंगे ना तो फिर मेरा सर पकड़ लेता है, इसलिए एक पराठे खा लेती हूँ और फिर आप लोगों से मिलती हूँ। हेलो गाइस, अभी मैं स्कूल से आ गई हूँ गाइस पेटीएम पीटीएम से, और इतना टाइम नहीं था कि मैं कुछ भी शूट करती, क्योंकि वहाँ एक तो स्कूल में अच्छा नहीं लगता है और दूसरे गाइस इतनी हड़बड़ी थी ना, तो फिर अभी आके मैं झटझट लंच प्रिपेयर कर रही हूँ। आज हस्बैंड का मेरे ना हाफ डे है, मतलब थर्ड सैटरडे है ना, तो हाफ डे ही होगा, तो अब जाना नहीं है, तो थोड़ा रिलैक्स हूँ, नहीं तो फिर हड़बड़ी ही रहती है। तो जल्दी जल्दी अभी मैं देखिए तड़के के लिए तड़का पैन में तड़का लगा रही हूँ। अभी चावल बनाना है, रोटी बनाना है, तो जल्दी से बना के रखती हूँ। आज मैंने ना आंवला रीठा शिकाकाई भी भिगोया हुआ है कढ़ाई में, ये देखिए गाइस काला हो गया है बिल्कुल। और इसको मैं लगाऊंगी शैम्पू की जगह ना मैं इसको लगा लेती हूँ, तो बहुत अच्छे बाल सिल्की स्मूथ हो जाते हैं। लेकिन अब आज नहीं लगाऊंगी, अब कल लगाऊंगी, क्योंकि अभी शाम को फिर शैम्पू मतलब शाम को धुलूँगी ना हेड वॉश तो बाल अच्छे से सूखेंगे नहीं और फिर वो ठंड लग जाती है, सर्दी ज़ुकाम हो जाता है। इसलिए कल ही मैं लगाऊंगी। एक डेढ़ घंटे लगाते हैं, फिर उसके बाद वॉश कर दीजिए। तो बिल्कुल शैम्पू की तरह आपके बाल, अगर आपके बालों में ऑयल भी लगा है ना तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो चलिए मैं लंच करके आप लोगों से मिलती हूँ। Hello guys, welcome back to the channel Meenu 21। I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज है संडे मॉर्निंग और आज मैं उठी हूँ बिल्कुल रिलैक्स लेट। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। तो मुझे सुबह उठना नहीं पसंद है और मेरा किचन पूरा फैला हुआ है क्योंकि मैं कुछ नहीं करी थी, क्योंकि आज संडे है। मैं सोची थी सुबह मैं करूँगी आराम से, बच्चों को स्कूल जाना नहीं है। बच्चों को स्कूल जाना रहता है ना तो सब काम टाइम पे करने होते हैं। तो आज मैं बिल्कुल भी रिलैक्स हूँ। अभी मैं अपना आंवला रीठा बालों में लगाऊंगी। अभी मॉर्निंग में थोड़ा मौसम ठंडा है ना, तो इसीलिए मैं नहीं लगाई हूँ। बाल मैं बढ़ा रही हूँ गाइस, देखिए, ये देखिए मेरे बाल इतने लंबे हो गए हैं और खूब मैं सोची हूँ बाल बढ़ाऊँगी। और अब चलिए चलते हैं किचन की सफाई करते हैं, फिर उसके बाद बच्चों को उठाते हैं।
तो गाइस चलिए क्लीन करते हैं। देख रहे हैं मेरा स्लैब पूरा भरा हुआ है, अनवांटेड चीज़ें सब भरी हुई हैं, उन सबको मुझे खाली करना है। क्योंकि कल ना हम लोग, कल मेरे हस्बैंड का हाफ डे था तो शाम को मतलब सेकेंड हाफ में जाना नहीं था, तो हम लोग की दो घर, दो लोगों के घर चले गए थे। एक तो हमारी रिलेटिव मेरी दीदी लगती हैं, तो उनके यहाँ आंवले का पेड़ है ना, तो आंवले तुड़वाई थी, तो वो बोली थी आके ले जाना, तो उनके यहाँ चले गए थे। और एक मेरे हस्बैंड के कलीग है, उनके यहाँ चले गए थे। तो आए ही हम लोग काफ़ी लेट, दस बजे आए थे। तो फिर उसके बाद मैं तो सब्जी बना के गई थी आटा गूँथ के, और फिर उसके बाद मैं रोटी मतलब बनाई और काफ़ी मतलब फिर भी लेट हो गया था, ग्यारह तो बज गए थे हम लोगों को डिनर करते करते। मैं तो की भी नहीं, क्योंकि जब अधिकतर लेट हो जाता है ना तो मेरे से खाया नहीं जाता, मैं खा नहीं पाती हूँ। तो फिर मैंने किचन को ऐसे ही छोड़ दिया था, बोला कि कल तो संडे है ही, सुबह उठेंगे तो करेंगे, तो इसीलिए अब मैं ये सब साफ़ सफाई कर रही हूँ। ये सब ना थोड़ा इंडक्शन मैं इस एक मेरे पास प्लैंक पड़ा हुआ है उस पर मैं रखती हूँ, क्योंकि इंडक्शन डायरेक्ट स्लैब पे रखिए ना तो क्लीन करने में थोड़ा बनता नहीं है, इसीलिए मैं इसको ना एक प्लैंक, प्लाई का टुकड़ा था मेरे पास पड़ा, तो उसी पे मैं रखती हूँ। तो हल्के से आप खिसका भी सकते हैं, और इन केस अगर कहीं कभी पानी वानी गिर जाए ना तो वो तो जैसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम है तो ख़राब भी नहीं होगा और सेफ भी रहेगा। इसीलिए तो इन सबको भी थोड़ा पोंछना पड़ता है, क्योंकि कभी बच्चे पानी गर्म कर रहे हैं, कभी कुछ गिरी जाता है ना तो गंदा हो जाता है।
और टच की वजह से भी गंदा हो जाता है तो ये सब क्लीन करना होता है, इसीलिए संडे का टाइम मेरे हिसाब से इन सब के लिए ना बेस्ट रहता है, क्योंकि मॉर्निंग में हमारे पास थोड़ा टाइम भी रहता है और हड़बड़ी नहीं रहती है। और आज मेरी जो हेल्पर है ना, उन, उसका भी करवा चौथ का व्रत है तो मैंने उसको मना कर दिया था कि मत आना फालतू में, तुम आराम से तैयारी करना। तो आज मुझे ही सब करना है तो बच्चे अभी सोए हुए हैं। मैं सोची पहले ये सब काम कर लेती हूँ, फिर उनको जगाऊंगी। बच्चों को ना गुनगुना पानी से ही मैं जगाती हूँ मतलब उठते हैं तो मैं उनको गुनगुना पानी देती हूँ। और हमारे यहाँ ना जैसे एक लोगों का हमारे ख़ानदान के हैं, उनके यहाँ किसी का देहांत हो गया है तो फिर हमारे यहाँ पूजा करनी नहीं है। तो एस एज सच कुछ हड़बड़ी है नहीं तो इसीलिए मैं थोड़ी रिलैक्स हूँ। और अभी ना मैं बिना पूजा किए ही मतलब पूजा तो करनी है नहीं तो मैं सबका नाश्ता करा के और फिर मैं बालों में आंवला रीठा लगा लूँगी। इससे ना बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं। मैं ना गाइस कोई भी कंडीशनर का यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ना कि कंडीशनर है तो केमिकल ही, इसलिए मैं कंडीशनर नहीं यूज़ करती हूँ। और शैम्पू भी मैं ना बस हर्बल शैम्पूज़ ही यूज़ करती हूँ, जैसे खादी नेचुरल के हो गए या फिर मामा अर्थ के भी शैम्पूज़ मुझे अच्छे लगते हैं। लेकिन मैं हमेशा खादी नेचुरल का ही यूज़ करती हूँ, कभी गांधी आश्रम से ले आती हूँ, तो इन सब की ही चीज़ें मैं यूज़ करती हूँ। मैं सोचती हूँ जितना केमिकल फ्री चीज़ें मैं इस्तेमाल कर सकूँ। और इसीलिए गाइज़ मैं ना कभी-कभी घर पे भी जैसे आंवला रीठा शिकाकाई कभी यूज़ कर लिया, कभी मेहंदी पाउडर मैं लगा लेती हूँ, मेहंदी में मैं पत्तियों वाली मेहंदी लगा लेती हूँ, और फिर ऐसे ही मैं कुछ कुछ जैसे एलोवेरा जेल और ये सब चीज़ें मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ कि बाल अच्छे रहें। नहीं तो आजकल हर चीज़ में इतना मिलावट है, तो आप जितना नेचुरल चीज़ों की ओर बढ़ सके ना वो अच्छा होता है, क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि इसके अंदर क्या मिला हुआ है। तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि जितनी नेचुरल चीज़ों को मैं कर सकूँ या जितनी नेचुरल चीज़ों से मैं इस्तेमाल कर सकूँ, उपयोग कर सकूँ, केमिकल से जितना दूर रह सकूँ। लेकिन आजकल तो हर चीज़ में ही मिलावट है, आप कितनी देर बचेंगे। और गाइज़ हमारे यहाँ ना करवा चौथ नहीं होता है। आप सभी को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। और बहुत ही अच्छा लगता है त्यौहार। तो हमारी साइड ना मायके में होता है ना ससुराल में, इसलिए मैं भी नहीं करती हूँ, क्योंकि कोई भी चीज़ जैसे व्रत त्यौहार जब आपके यहाँ होता है ना तभी आप उसके रिचुअल्स, उसकी सब चीज़ें जानते हैं, तभी आप उसको कर सकते हैं अच्छे तरीके से, या फिर कोई बड़ा बताने वाला हो। तो हमारे यहाँ तो ये होता नहीं है, इसलिए मुझे इसकी बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। लेकिन हाँ, टीवी में या फिल्मों में देखती हूँ ना तो बहुत अच्छा लगता है मुझे ये त्यौहार। और मैं मेरे आस पड़ोस में मतलब अगल बगल भी कुछ लोग करते हैं, देख के बहुत ही अच्छा लगता है। तो जो भी बहनें आज करवा चौथ का व्रत हैं उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। और वैसे तो लेडीज़ को सभी को अच्छे से तैयार होना, कपड़े पहनना <laughs> और ये सब बहुत ही अच्छा लगता है। मेहंदी लगवाना, सजना संवरना, ये किसे नहीं पसंद होता है। लेकिन वही है कि अपने अपने तरफ की जो परंपराएं हैं, जैसे हमारे यहाँ हरितालिका तीज होती है, उसमें तो पूरे 24 घंटे हम लोगों को निर्जल व्रत रहना होता है। और जीवित पुत्रिका व्रत हो गया, छठ पूजा हो गया, तो हमारे यहाँ के भी त्यौहार बहुत अच्छे लगते हैं।
Hello guys, welcome back to the channel. अभी मैं नाश्ता कर ली हूँ। आप लोग बोलेंगे मैं नहाई नहीं हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ ना गांव में ससुराल में एक लोगों का देहांत हो गया है, तो हमारे यहाँ ना छुतिका लगता है, आप लोग भी जानते होंगे। तो उस दौरान ना तेरह दिन पूजा नहीं की जाती है, तो हमारे यहाँ पूजा नहीं हो रही है। अभी कल ही हम लोगों को पता चला है, तो इसीलिए मैं पूजा नहीं करना है। तो और मुझे ना आंवला रीठा लगाना था, आज मैं शैम्पू नहीं करूँगी, तो आंवला रीठा से ही बाल धुलूँगी, तो वही मैं लगाने जा रही हूँ। मेरा नाश्ता हो गया, सबका नाश्ता हो गया, शैम्पू नहीं करूँगी गाइज़, और जा रही हूँ आंवला रीठा लगा लूँगी, फिर एक घंटे बाद उसको हेड वॉश कर दूँगी। और हाउस हेल्प का भी आज करवा चौथ है, तो मैं उसको मना कर दी थी, वो आ रही थी लेकिन मैं बोली मत आओ, तुम्हारा खुद आज फास्ट है, तो तो बाकी काम भी करने हैं, तो चलिए करते हैं। और दिवाली की भी कुछ कुछ सफाई करनी है। तो अभी मैं नाइटी पहनी हूँ, तो मैं सोची इसी पे लगा लूँगी, क्योंकि फिर ना या तो आप पुराने कोई कपड़े पहनिए, निकालने में फिर वॉश करने में भी दिक्कत होता है। और मैं उसको लोहे की कढ़ाई में रखी हूँ, तो काफ़ी काला हो गया है, तो गिरेगा जहाँ भी वहाँ दाग लग जाएगा, तो इसीलिए मैं इसी पे पहनूँ लगाऊंगी। और चलिए जल्दी से करते हैं, नहीं साढ़े ग्यारह बज गया, एक घंटे में मैं हेड वॉश कर लूँगी। और बाकी साफ़ सफाई भी करनी है, दिवाली बिल्कुल पास में ही है, तो चलिए अपना काम करते हैं।
तो गाइज़ अब मैं आ गई, ये देखिए कढ़ाई में कितना काला हो गया है और इसको लगाने के बाद ना बाल इतने सिल्की स्मूथ हो जाते हैं। ये मैं एक पुराना टाल रख ले रही हूँ कि अगर गिरेगा ना तो वहाँ पे डार्क स्पॉट्स, काले धब्बे हो जाते हैं और वो इतने मतलब डार्क हो जाते हैं, काले होते हैं ना कि वो छूटते भी नहीं हैं। मेरे हाथों में भी जो निशान जैसे उसको करने से, मैं तो इसीलिए ब्रश से लगाती हूँ, क्योंकि अगर आप हाथों से करेंगे ना तो वो बहुत ज़्यादा हाथ भी ख़राब हो जाते हैं। तो गाइज़ ये था मेरा आज का व्लॉग। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए and thank you for watching. Bye.